नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह उम्मीद यही करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों यहां से मिलने वाला डीप analysis और बेस्ट prediction जिसकी दम पर आप ज़्यादा से ज़्यादा विनिंग कर पा रहे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं fancode E C S T ten tournament के दोस्तों इक्कीसवें और बाईसवें मुकाबले के बारे में। दोस्तों जो खेला जाना है cym और nct दोनों ही टीमों के बीच में। दोस्तों दोनों ही टीमें काफ़ी धमाकेदार अभी तक परफॉर्मेंस करते हुए आ रही हैं। यदि बात करें अपन cym के बारे में तो छः मैच यहाँ से ये खेल चुकी हैं और चार मुकाबले जीते हैं, दो ही मुकाबले अभी तक हारे हैं और यही कारण है कि ये पॉइंट्स टेबल में दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। वहीं दोस्तों nct team के बारे में यदि बात करें तो ये आठ मुकाबले खेल चुके हैं, छः मुकाबले जीते हैं और दोस्तों दो ही मुकाबले इन्होंने हारे हैं। दोस्तों यही कारण है कि ये पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर बने हुए हैं। दोस्तों अपन बात करने वाले हैं दोनों ही टीमों के प्लेयर्स के बारे में, किस प्रकार के प्लेयर्स को हमको लेना चाहिए और किस प्रकार के प्लेयर्स को हमें यहाँ से छोड़ना चाहिए। दोस्तों ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग की दोनों ही लीगों के बारे में अपन बात करने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों हम साथ में हेड टू हेड की टीम भी आपके लिए बनाकर दे, देते रहेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों हम हर बार की तरह इस टूर्नामेंट में यानी कि t10 टूर्नामेंट में भी आपके लिए दस हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे लेकर आए हैं। दोस्तों यानी कि ये फ्री गिव अवे इस मैच में भी हमारे द्वारा रखा गया है। दोस्तों इसके लिए आपको दोस्तों इसके लिए आपको सिर्फ करना इतना सा होता है कि हमारे द्वारा पूछे गए दो क्वेश्चंस के सही सही आपको आंसर देने होते हैं और दोनों ही आंसर सही निकलने वाले विजेता को दस हज़ार रुपये की प्राइज़ मनी सीधे उसके खाते में जमा कर दी जाती है। तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें और ऐसी ही फ्री गिव अवे के लिए दोस्तों नोटिफिकेशन आपको आते रहें, इसलिए आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक और दो क्वेश्चन दोस्तों आने वाले हैं, आप उनके आंसर्स के लिए एकदम तैयार रहिएगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं, अब शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग के साथ में। दोस्तों यहाँ पर आपको स्कॉट एस्टन दिखाई दे रहे हैं, बीस परसेंट लोगों ने इन्हें सिलेक्ट किया है। दोस्तों चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं और अभी तक पाँच मुकाबलों में चौंसठ रन ही इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों इसके बाद जो आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों, जिसका नाम है आबिद अली, चौथे नंबर पर भी ये बल्लेबाज बैटिंग करते हैं अपनी टीम के लिए और अब तक आठ मुकाबले लगातार ये खेलते हुए आ रहे हैं और तिरानवे रन इनके बल्ले से निकले हैं। सैंतीस रन की इनकी सबसे बड़ी पारी है। दोस्तों इसके बाद आपको एक ऑप्शन और दिखाई दे रहे हैं जिसका नाम है जिसान सरवर। दोस्तों टीम के लिए ये ओपन करने आते हैं और मात्र चार मैच इन्होंने खेले हैं और सड़सठ रन ही इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों आपको एक और बात बता दें, विकेट कीपिंग, बैटिंग, ऑलराउंडर और बॉलिंग में हम कितने प्लेयर्स को सिलेक्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी तक पुराने analysis के आधार पर हम आपको बता रहे हैं कि जो भी बात करें दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम बनती है फाइनल टीम दोस्तों, यानी कि ड्रीम टीम मैच के बाद जो आती है उसमें अभी तक के आंकड़ों में देखा गया है कि ऑलराउंडर्स के दोस्तों चार प्लेयर शामिल रहते हैं। वहीं बात करें बल्लेबाज तीन और तीन बॉलर्स का स्थान उस टीम में रहता है। तो दोस्तों इस हिसाब से विकेट कीपिंग का मात्र एक ही स्थान बनता है। तो यहाँ से दोस्तों हम आबिद अली को यहाँ पर लेकर चल रहे हैं। लेकिन आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हैं तो निश्चित तौर पर आप जिसान सरवर के साथ जा सकते हैं और दोस्तों आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये बल्लेबाज ओपन करने आता है और निश्चित तौर पर दोस्तों यदि ये इस मैच में चलता है तो ये आपके लिए बोनस पॉइंट और बात करें तो डिफरेंट पिक का ये काम करने वाले हैं। दोस्तों अब बात करते हैं बल्लेबाजी सेक्शन से। यहाँ पर आपको दो जो शुरुआत के प्लेयर दिखाई दे रहे हैं, इनको पिछले कुछ मुकाबलों से खिलाया नहीं गया है, यानी कि दोस्तों इनको हम बिल्कुल भी ड्रॉप कर नहीं लेने वाले हैं, यहाँ पर ड्रॉप इनको करने वाले हैं। इसके बाद जो आपको दिलवर दिलावर हुसैन दिख रहे हैं, इनको दोस्तों पिछले कुछ मुकाबलों में खिलाया है, लेकिन क्या दो मैच खिलाए हैं, जो आठ पॉइंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं वो दोनों ही मैचों की प्लेइंग इलेवन के पॉइंट हैं, यानी कि इनसे ना तो बैटिंग अभी तक करवाई गई है और ना ही इन्हें बॉलिंग में आजमाया गया है। इसके बाद दोस्तों जिस प्लेयर को हम टीम में लेने वाले हैं उसका नाम है रोमन मजुमदार। टीम के लिए दोस्तों ओपन करने आते हैं और बात करें तो अभी तक आठ मैचों में 200 रन बना चुके हैं। दोस्तों जो पूरे प्लेयर दोनों ही टीमों के हैं उनमें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले ये बल्लेबाज हैं। और दोस्तों बात करें तो ये बल्लेबाज बॉलिंग नहीं करता है, लेकिन बल्लेबाजी में 200 रन आठ मैचों में ये अभी तक बना चुका है। इसके अलावा दोस्तों बात करें यदि अपन मोहम्मद हुसैन के बारे में तो तीन परसेंट ही लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है, क्योंकि पाँचवें नंबर पर बैटिंग आती है और छः मैचों में इकतीस रन इनके बल्ले से निकले हैं। बॉलिंग ये बल्लेबाज नहीं करता है, यानी कि दोस्तों आप यहाँ से इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। बात करें दोस्तों अब बकार अली के बारे में तो बैटिंग में तो दोस्तों कोई खास रन इनके नहीं हैं, यानी छः मैचों में मात्र दोस्तों अट्ठारह रन इनके बल्ले से निकले हैं, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर में काफ़ी नीचे आते हैं। लेकिन इनकी बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट के बारे में तो छः मैचों में बारह ओवर, यानी दोस्तों हर मैच में अपना स्पेल ख़त्म करते हैं और आठ विकेट टीम के लिए इन्होंने निकाल कर दिए हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें अपन शाकित हुसैन के बारे में, 22 परसेंट लोगों ने इन्हें सेलेक्ट किया है। तीसरे नंबर पर ये बल्लेबाजी यानी फर्स्ट डाउन आते हैं और आठ मैचों में इकहत्तर रन इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों इसके अलावा बात करें अपन मेहर सिंह के बारे में, ओपन टीम के लिए करते हैं और छः मैचों में दोस्तों 94 यानी कि लगभग लगभग 100 रन इनके बल्ले से निकल चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ से हम तीन pick head to head team में दोस्तों यहाँ से हम तीन pick head to head team में करने वाले हैं, जिसमें दोस्तों पहला नाम आर मजुमदार का आता है। दोस्तों इसके बाद बात करें तो वकार अली और तीसरा नाम दोस्तों आता है जिसका नाम है महरम खान, क्योंकि टीम के लिए ओपन करते हैं। दोस्तों ऑलराउंडर्स की बात करने से पहले हम दस हज़ार रुपये का जो फ्री गिव अवे ना उसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे दो क्वेश्चंस रहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि पहली इनिंग का दूसरा विकेट कौन से ओवर में गिरने वाला है। दोस्तों पहली इनिंग का दूसरा विकेट कौन से ओवर में गिरेगा। वहीं दोस्तों तीसरे को दूसरे क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात करते हैं। तो दोस्तों सेकंड इनिंग को क्या टारगेट मिलने वाला है, सेकंड इनिंग को दोस्तों क्या टारगेट मिलने वाला है, ये दोनों ही क्वेश्चंस के आपको सही आंसर देने हैं और सही आंसर देने वाले विजेता को दस हज़ार रुपये की प्राइज मनी उसके खाते में सीधी जमा कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों बात करें, आपको हमारे द्वारा जो फॉर्मेट बताया जाता है उसी फॉर्मेट के आधार पर आंसर करना है और दोस्तों छोटी छोटी सावधानियों को आपको ध्यान रखना है। तो हाँ दोस्तों हाल ही में हम अभी आपको फॉर्मेट समझा देते हैं, उसी के साथ सावधानियाँ भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों फॉर्मेट ये है कि आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, दोस्तों Fantasy Winning 11 लिखना है और इसके बाद दोस्तों मैच के बारे में लिखना है, यानी कि cym vs nct। और दोस्तों यदि आप पहले मुकाबले के लिए, यानी दो, आज दो मुकाबले होने हैं तो पहले मुकाबले के लिए कमेंट कर रहे हैं तो आप मैच नंबर एक या मैच नंबर 21 डाल सकते हैं। और दोस्तों इसके बाद आप पहला और दूसरा आंसर दे सकते हैं। दोस्तों इसी फॉर्मेट के आधार पर आपको आंसर करना है। और यदि आप दूसरे क्वेश्चन दूसरे मैच के लिए आंसर कर रहे हैं तो दोस्तों आप उसके लिए दूसरा कमेंट करें, इसी कमेंट में किसी प्रकार का करेक्शन ना करें। तो आप दूसरा कमेंट करोगे तो वहाँ पर भी आपको यही लिखना है Fantasy Winning 11 दोनों ही टीमों के नाम। और इसके बाद दोस्तों मैच नंबर या तो आप दो लिख दीजिए या फिर दोस्तों दो बाईस नंबर का ये मैच है आप वो लिख दीजिए। इसके बाद दोस्तों एक नंबर और दो नंबर के आपको आंसर देना है और ये सही आंसर देने वाले विजेता को सीधे दस हज़ार रुपये की प्राइज मनी यहाँ से मिलने वाली है। सावधानियाँ दोस्तों छोटी छोटी हैं। पहली सावधानी ये कि आपको अलग अलग कमेंट करना है, यानी दोनों ही मैचों के लिए आप कमेंट कर रहे हो तो आप अलग अलग कमेंट करो। दोस्तों दूसरी सावधानी ये कि कमेंट करने के बाद आप किसी प्रकार का एडिट ना करें। एडिट करोगे दोस्तों तो वहाँ पर मेंशन हो जाता है तो वो आंसर हमारे द्वारा मान्य नहीं किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों तीसरी सावधानी ये कि मैच प्रारंभ होने से पहले आपको ये आंसर करके जाना है। तो दोस्तों छोटी छोटी सावधानियाँ हैं, ध्यान में रखते हुए आसानी से आंसर कीजिए और एक बार आंसर करने के बाद दोस्तों करेक्शन बिल्कुल भी ना कीजिए। निश्चित तौर पर दोस्तों आप दस हज़ार रुपये के आसान से सवालों के जवाब देकर ये प्राइज़ मनी जीत सकते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं अपन ऑलराउंडर सेक्शन पर। दोस्तों जैसा कि हम आपको बता रहे हैं चार ऑलराउंडर्स हम यहाँ से सिलेक्ट करने वाले हैं, जिसमें पहला नाम आता है दोस्तों बात करें तो अनवर हुसैन का।
आठ मैचों में दोस्तों इक्यावन रन इनके बल्ले से निकले हैं और वहीं अगर तेरह ओवर इन्होंने फेंके हैं आठ मैचों में और सात विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। छठवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं। तो दोस्तों हेड टू हेड टीम में हमारे लिए ये पहला पिक होने वाले हैं। इसके बाद बात करें दोस्तों इफ्तिहार जन्म के बारे में तो आठ मैचों में रन इनके जब बल्ले से ज़्यादा नहीं निकले हैं, मात्र सैंतीस रन निकले हैं। पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं। वहीं अगर बात करें आठ मैचों में पंद्रह ओवर फेंक कर ये आठ विकेट निकाल चुके हैं, यानी कि दोस्तों दूसरे हमारे ये ऑप्शन में रहने वाले हैं। वहीं तीसरे नंबर पर बात करें दोस्तों मिनास खान के बारे में, ये बॉलिंग तो करते हैं दो, दोस्तों 2020 में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बॉलिंग की है, यानी पर मैच में अगर हिसाब लगाया जाए तो डेढ़ ओवर के एवरेज के साथ इन्होंने बॉलिंग की है, लेकिन इस टूर्नामेंट में अभी तक बॉलिंग में इन्होंने हाथ नहीं आजमाए हैं। दोस्तों बल्लेबाजी में ज़रूर कह सकते हैं अपन पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आ रहे हैं, लेकिन रन की बात करें तो एक सौ अड़तीस पाँच मुकाबलों में इनके द्वारा रन दोस्तों बल्ले से निकले हैं। निश्चित तौर पर दोस्तों आप इन्हें टीम में सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आगे दो ऑप्शन और आपके सामने अच्छे आने वाले हैं। बात करें दोस्तों एफ मियाँ के बारे में, टीम के लिए कैप्टन है दोस्तों फैजल मियाँ टीम के कैप्टन है, ओपन टीम के लिए करने आते हैं। आठ मैचों में तिरपन रन, अभी तक बल्ले से कोई खास नहीं है, लेकिन दोस्तों बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट की तो आठ मैचों में तेरह ओवर फेंकने के साथ छः विकेट निकालकर टीम को दे चुके हैं। इसके बाद दोस्तों आपको एक और ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है गुरशेखर सिंह, छठवें नंबर का ये बल्लेबाज पाँच ओवर में पाँच मैचों में चवालीस रन ही बना पाया है, लेकिन बात करें छः ओवर फेंकने के बाद तीन विकेट निकाल कर दे चुका है। यदि आप दोस्तों गुरशेखर सिंह को यहाँ से ड्रॉप करना चाहते हैं तो आपके सामने सबसे शानदार ऑप्शन बात करें तो मिनहास खान का रहने वाला है। और दोस्तों हमारी सलाह यही है कि आप गुरशेखर को हेड टू हेड टीम में ड्रॉप करें और दोस्तों इन चार ऑलराउंडर्स के साथ टीम में जा सकते हैं। दोस्तों वहीं आप बात करें अपन बॉलिंग डिपार्टमेंट के बारे में तो यहाँ पर कुछ बॉलर्स ऐसे हैं जो आप ग्रैंड लीग में डायरेक्ट कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, जिसमें पहला नाम आपको दिख रहा होगा दोस्तों लखविंदर सिंह का। इक्यानवे परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, छः ही मुकाबले खेले हैं जिसमें दस विकेट दस ओवर ये फेंक चुके हैं और छः विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने अभी तक दिए हैं। वहीं अगर दोस्तों दूसरे ऑप्शन के बारे में बात करें जिसका नाम है मुर्तजा यामीन, दोस्तों मुर्तजा यामीन के बारे में बात करें तिरानवे परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, छः मैचों में बारह ओवर यानी पर मैच में दो ओवर फेंकते हैं और छः विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। वहीं दोस्तों बात करें तोमल अनिमूल के बारे में, लगभग नब्बे परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया है, सात मैचों में ग्यारह ओवर फेंकने के बाद छः ही विकेट इनके खाते में जुड़े हैं। इसके बाद दोस्तों अबू सेफन के बारे में बात हम यहाँ पर करने वाले हैं। बात करें तो एक ही मुकाबला खेला है, लेकिन दोस्तों एक विकेट टीम के लिए निकालकर इन्होंने दे दिया है। यदि आज भी इनको प्लेइंग मिलती है तो आप इन्हें पिक आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा बिलाल हुसैन के बारे में हम यहाँ पर थोड़ी सी बात करना चाहेंगे। दोस्तों अभी हाल ही के कुछ चार से पाँच मुकाबलों में इन्हें ड्रॉप किया है, लेकिन बात करें इंजरी किसी प्रकार की नहीं है, हालांकि ड्रॉप कर दिया है और उससे पहले इन्होंने काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस की हैं। यदि आप इन्हें प्लेइंग इलेवन मिलती है तो आप इन्हें भी ट्राई कैप्टन के रूप में कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों और आंसर के संबंधित क्वेश्चन आंसर जो आप देते हो वो उन कमेंट्सों को छोड़ने के अलावा आप नॉर्मल कमेंट्स भी कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि उन्हीं कमेंटों से हमें अपना मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों मिलते हैं अपन।